जी अस्सलाम वालेकुम, welcome To Pakistan Stocknetic. जैसा कि आप तमाम दोस्त जानते हैं कि हम यहाँ saving और investment के हवाले से बात करते हैं। अभी जो सिर्फ वीडियोस अपलोड की जा रही हैं वो सिर्फ Pakistan stock market में शेयर्स के हवाले से वीडियो अपलोड की जा रही है। ट्रेडिंग ट्रेडिंग को और investment को समझने की कोशिश की जा रही है, लेकिन इंशाल्लाह बहुत जल्द जो दूसरे एवेन्यूज़ हैं उस पर भी इंशाल्लाह बात करनी शुरू करेंगे। आ, वो तमाम दोस्त जो कि पहली बार वीडियो देख रहे हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया कि हमारी जो पांचवी सेंचुरी है सब्सक्राइबर्स की वो भी मुकम्मल हुई और अब छठी सेंचुरी की तरफ जो है वो रवां दवां है। तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। तमाम दोस्त जो हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। देखिए सब्सक्रिप्शन जब बढ़ेगी तो उसके साथ फिर हम इंशाल्लाह टॉपिक्स भी बढ़ाएंगे और थोड़ी सी वीडियोस जो हैं उसकी तादाद में भी इंशाल्लाह इजाफा किया जाएगा और उसके साथ साथ कुछ और चीज़ें भी मेरे जहन में हैं जिनको इंशाल्लाह मैं वक्त के साथ साथ जो है वो आपके साथ शेयर करने की पूरी कोशिश करूंगा। आ, कुछ बातें आपको सिखाने की कोशिश करेंगे, कुछ आपसे सीखने की कोशिश करेंगे और इंशाल्लाह ये सीखने और सिखाने का अमल जो है ये जारी और सारी रहेगा। आ, अपनी हर वीडियो में मैं ये बात ज़रूर कहता हूँ कि जब आप कमेंट करते हैं तो बराए मेहरबानी कोशिश ये किया करें कि कमेंट जो है वो आप यूट्यूब में जो कमेंट का ऑप्शन होता है उसको इस्तेमाल किया करें। तो जितने भी दोस्त यूट्यूब पर कमेंट करते हैं, आ, मेरा नहीं ख्याल कि कोई एक भी ऐसा हो आ, कि जिसको रिप्लाई आ, ना दिया हो हमने। तो इसलिए आप लोग भी प्लीज़ बराए मेहरबानी जो है वो यूट्यूब पर ये कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट किया करें ताकि आपको बर वक्त जो है वो उसका जवाब दिया जा सके। तो इस तरह ये एक क्विक ऑप्शन होती है हमारे पास भी और आपके पास, आप इसको ज़रूर इस्तेमाल किया करें। आज चूँकि हम वीकली रिव्यू कर रहे हैं मार्केट का, आज जुम्मे वाले दिन जो था वो चूँकि मार्केट की छुट्टी थी तो जुमेरात तक का जो सेशन था उसके बारे में इंशाल्लाह हम बात करते हैं। आ, हम उसकी तरफ नहीं जाएंगे, Pakistan stock exchange की वेबसाइट की तरफ, पोर्टल की तरफ नहीं जाएंगे। हम सिर्फ उसको जो कैंडल स्टिक है उसको समझने की थोड़ी सी कोशिश करेंगे कि अगले हफ्ते में मुमकिना तौर पर क्या हो सकता है। आ, अगर हम ये ये था जी इसका डे का चार्ट और ये डे की कैंडल थी, लेकिन चूंकि हम जो है वो आज ये समझने की कोशिश करेंगे कि वीकली क्या पोजीशन रही पिछले पूरे वीक की और आने वाले वीक में क्या हो सकता है। तो इसको हम दोबारा वीक पे वापस लेके जाएंगे।
तो ये थी जी वीक की कैंडल। अब ये वीक जो है, ये जो कैंडल है, ये इस वीक की है जो कि जुमेरात वाले दिन जो है वो खत्म हुआ। उससे पहले अगर आप देखें तो लगातार एक, दो, तीन और चार वीक्स ऐसे थे कि जिसके अंदर अच्छा खासा बुलिश ट्रेंड जो है वो रहा और तमाम के तमाम कैंडल्स जो थी वो ग्रीन बनी। देखिए, जिस तरह मैं हर वीडियो के अंदर एक बात कहने की कोशिश करता हूं कि देखिए, जब तक किसी मार्केट के अंदर या किसी मखसूस शेयर के अंदर जो कि ऊपर की तरफ जा रहा हो, अगर उसमें कोई डाउन ट्रेंड, ट्रेंड तो नहीं कहना चाहिए, कोई थोड़ी सी करेक्शन अगर नहीं आती, कोई एक आध रेड कैंडल नहीं बनती, तब तक उसके ऊपर जाने की जो स्पीड है या उसका जो मोमेंटम है उसमें इजाफा नहीं होता। तो आज की ये जो इस वीक की जो ये वाली कैंडल है, इसको, इसका अगर आप बागौर जायजा लें तो ये कोई खास बुरी कैंडल नहीं है। अगर आप इस कैंडल का मवाजना, ये मैं दोबारा बात कर दूं कि ये हम डेली बात नहीं कर रहे, ये डेली कैंडल को डिस्कस नहीं किया जा रहा, ये वीकली कैंडल को डिस्कस किया जा रहा है। तो अगर आप इस कैंडल का जायजा आप अगर इस कैंडल के साथ लें तो आपको दोनों के अंदर एक खास फर्क नजर आएगा। और अगर आप इस कैंडल का जायजा इस कैंडल के साथ लें तो भी आपको एक छोटा सा फर्क नजर आएगा। अब देखिए, पहले हम इसको और इसको जरा आपस में मवाजना करके देख लेते हैं। ये हम वीकली कैंडल जो है वो डिस्कस कर रहे हैं। देखिए, ये जो कैंडल है इस वीक की, ये रेड कैंडल है, ये भी रेड कैंडल है, ये तो होगी इन दोनों के अंदर बात सेम, एक जैसी। अब अगर आप ये देखें तो इसका जो हेड है, इसका जो सर है वो छोटा है, इसका जो सर है, बल्कि इसकी जो पूरी की पूरी बॉडी है, सर तो खैर इसका है ही नहीं, ये बॉडी देखें इसकी कितनी बड़ी है। इसकी जो विक है वो ऊपर से बहुत थोड़ी सी है, इसकी भी तकरीबन थोड़ी सी है, लेकिन आप ये देखिए कि इसके नीचे जो विक है वो ज्यादा है, इसके नीचे जो विक है वो कम है। अब देखिए, जब हमने, जब ये वाली कैंडल बनी थी तब तो शायद हमारा चैनल भी नहीं था, तो आप ये देखिए कि इस कैंडल के नीचे जो विक थी वो थोड़ी थी, जबकि इस कैंडल के नीचे जो विक है वो ज्यादा है। अब ये किस चीज को की, की अजम्पशन हम कह सकते हैं, किस चीज की राय कायम कर सकते हैं? हम ये राय कायम कर सकते हैं कि देखिए, कैंडल के अंदर नीचे विक जितनी ज्यादा बड़ी होती है वो चीज उसके ऑपोजिट को जाहिर करती है।
कि अगर ये जो थे ये सेलर थे तो ये नीचे बायर्स थे। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो वीक है, अब ये मुमकिन तौर पर मैं अजम्पशन कर सकता हूं यहां आज कि देखिए इस कैंडल के बाद इस कैंडल का बनना कोई ज्यादा खतरनाक नहीं था, उसकी अजम्पशन की जा सकती थी कि जी ऐसा मुमकिन तौर पर हो सकता है। लेकिन यहां पर हम ऐसी उम्मीद नहीं रखते कि इस तरह की कोई स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल जो है वो इस कैंडल के बाद बनेगी। अब यहां पर एक पॉइंट बनता है कि अगर हमारी अजम्पशन के बरअक्स, हमारी उम्मीद के बरअक्स अगर इस किस्म की कैंडल बनने के बाद, अब हम तो ये सोच रहे हैं और हमें हिस्ट्री ये बताती है, मार्केट के गुरु ये बताते हैं कि भाई इसके बाद मंदी का रुझान कम हो जाना चाहिए, यानी कि हम ये कहना चाह रहे हैं कि अगला वीक जो होगा वो इंशाअल्लाह ताला वो इससे ऊपर की कैंडल बनेगी, इससे नीचे की कैंडल नहीं बनेगी। लेकिन अगर फर्ज करें हमारे तमाम के तमाम टेक्निकल्स उलट हो जाते हैं और अगली जो कैंडल है अगले वीक की वो नीचे की तरफ बन जाती है, तो फिर आप इसको ट्रेंड रिवर्सल समझिएगा। मैं दोबारा फिर बात को थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूं <coughs> कि देखिए मार्केट जो है ये अजम्पशंस, अजम्पशन का शहर है। इसके अंदर जो है वो इफ और बट्स की बातें होती हैं, अगर मगर चलता है, इसके बगैर हम मार्केट में काम नहीं कर सकते। मैं दोबारा फिर आपको समझाने की और खुद भी समझने की कोशिश करता हूं कि देखिए जब ये कैंडल बनी इसकी बॉडी बहुत बड़ी थी, उसके बाद इस किस्म की कैंडल का बनना कोई बड़ी अचंभे की बात नहीं थी। ये कैंडल जो हमारी बनी है ये देखने में रेड है, लगता ऐसे है जैसे कि थोड़ा सा मार्केट के अंदर मंदी थी, बिल्कुल थी, लेकिन मार्केट ने रिकवरी बहुत शो की है। तो हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि इंशाल्लाह आने वाला हफ्ता जो होगा वो अच्छा होगा और वो, वो ग्रीन कैंडल वाला होना चाहिए। लेकिन अगर खुदा ना खास्ता अगले वीक इस किस्म की कैंडल बनती है तो फिर आप समझिएगा कि मार्केट यहां तक जाएगी, इससे पहले फिर नहीं रुकेगी। ये, ये फिर आप जहन में रखिएगा। लेकिन अगर इंशाल्लाह अगले वीक जो है, अ, हमारी तवक्को के मुताबिक अगर काम चलता है तो फिर मामलात कहां तक जा सकते हैं, तो वो फिर आप देख लीजिए कि इस वक्त मार्केट जो है वो बिल्कुल तकरीबन टॉप पे खड़ी है और अगर हमारी अजम्पशन जो है वो बिल्कुल उसी तरह से काम चलती है, काम करती है जिस तरह से हम सोच रहे हैं, तो मार्केट अगले वीक में 44,000 तक, 44,500 तक जाने के चांसेस हैं मार्केट के। मैं दोबारा फिर से आप लोगों से कह दूं कि इस वक्त मार्केट बिल्कुल अपने, अगर आप इस देखें, इस वीक को अगर आप देखें, इसकी क्लोजिंग चेक चेक करें तो बिल्कुल मार्केट ने अपने हाई के ऊपर, जो कि इसका पिछला हाई था, उसके ऊपर क्लोजिंग दी है। अगर आप ये गौर करें तो ये देखिए, बिल्कुल उसके ऊपर क्लोजिंग की है इसने। तो फिर नीचे से वीक भी है और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह अगला वीक जो है वो बढ़ोतरी का होगा, मामला इससे आगे जाएगा। अगर हम अपना इंडिकेटर इस्तेमाल करें तो देखिए, बिल्कुल जिस तरह से कि मैं हर बार एक बात कहा करता हूं कि अगर कैंडल जो है वो बोलिंजर बैंड के अंदर बनती है तो I am always happy. ये कैंडल जो थी, ये कैंडल बोलिंजर बैंड के बाहर बनी, इसके ऊपर भी प्रेशर आया। इस कैंडल ने भी बोलिंजर बैंड के बाहर बनने की कोशिश की तो उसके ऊपर प्रेशर आया। अब मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह जो नेक्स्ट कैंडल बनेगी वो आहिस्ता आहिस्ता ऊपर जाएगी, एकदम से ऊपर जाने की कोशिश नहीं करेगी। तो जितना स्लोली मार्केट ऊपर जाएगी उतना आगे तक जाएगी। जितना मैं हर बार ये बात करता हूं कि अगर मार्केट ठक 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 करके ऊपर जाएगी तो फिर ठक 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 करके नीचे आएगी। अगर स्लोली छोटी छोटी सी कैंडल बनती हुई ऊपर जाएंगी, हर हर दिन अगर 200 पॉइंट, 150 पॉइंट, 250 पॉइंट का इजाफा होता है तो मार्केट के बहुत चांसेस हैं कि मार्केट बहुत ऊपर जाएगी। लेकिन अगर एक दिन मार्केट जो है वो अगर 500 या 700 पॉइंट्स का अगर छक्का मारती है तो फिर अगले दिन तैयारी कीजिएगा नीचे आने की भी। तो बहरहाल आज के लिए सिर्फ इतना ही था। ये मार्केट का सिर्फ हमने वीकली रिव्यू किया है, इसके अंदर हमने जिस कैंडल को डिस्कस किया है वो वीकली कैंडल है। ये एक पूरे हफ्ते की कैंडल थी जिसके बारे में हमने बात की कि ये हफ्ता कैसा रहा और मुमकिना तौर पर आने वाला हफ्ता कैसा हो सकता है। कमेंट जरूर कीजिएगा और उसके साथ साथ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, सब्सक्राइब जरूर किया करें। और इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि एक दो वीडियो और जो हैं वो आज ही अपलोड कर दूं। बहुत बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज़।